चुलिए आपको तस्वीरे दिखाते हैं जैपूर में बीजेपी का सदस्कता भ्यान जवार सिंग बेढ़ हम पहुँच गए हैं इस कारिक्टर में सुनी क्या कुछ कहना है उनका और इसका बहतर एलाज हो सके इसके लिए जैपूर से भी स्पेस लिस्टों की टीम भिजी और वहां डाक्टरों से सुमें बात की मेरी भी जिलाब प्रिसासन और डाक्टरों से खुद की बात हुई हमने बहतर इलाज कराने की बिवस्ता की लेकिन दुर्भाग से उस बालक को हम नहीं बचा पाए कानून ब्यवस्ता की दृष्टी से वहां की इस्थानिय पुलिस और प्रिसासन पूरी मुस्तेदी से है अपराधियों के खिलाब तुरत कारवाई की गई उनको जो नाबा ले गया उसको डिटेंट किया गया बागी वफ्तारी डाली गई मैं इतना ही कह सकता हूँ कानून संपत जो भी कानून में प्रावधान है उनके अंचार कठोर से कठोर कारवाई की जाएगी अपराधि को बक्सा नहीं जाएगा मैं ने का दुर्भागे पूर्ण घटना थी और जिस तरह का हमला हुआ वो विचारनी विशह है आगे से जो मेकिनेज में पूरी चर्चा करके कैसी घटनाओं पर रोक लगे सरकार पूरी तरह से अपराध के खिलाप है अपराधियों के खिलाप हम कठोर रवया अपनाए हुए हैं आप देख भी रहे होंगे प्रदेश के बिविन नहीं से जो खबरे आती है पुलिस ठोस कारवाई करती है और अपराधियों में खौप और भै भी है लेकिन जब इस तरह की घटनाओं होती है तो उस पर अलग स सब्सक्राइब करने की आवश्यक्ता निश्चित रूप से है कि स्कूलों में कॉलेजों में इस तरह की घटनाओं घटित नहीं हो और उदैपूर की जनता को में धन्यवाद दूंगा को सांती बनाए हुए हैं हम उस पर पूरे नजर बनाए हुए पहले ही दिन से हैं इतन घटना करम हुआ देवराज की जान चली गई कोशिशों की बावजूद जान नहीं बचाई जा सकी दिश्ट्रीज का जिकर कर रहे थे जब हार सिंग डेठम जो की पहुंच रही हैं भारती जनता पाठी के सदस्ता अभ्यान में और प्रदेश प्रभारी राधा मुहन अग प्रदेश प्रभारी राधा मुहन अगरवाल इस जिम्मदारी के मिलने के बार क्योंकि पहली बार पहुंच रहे हैं तो यह जादा खास है उनके समेथ प्रदेश भर के नेता इसमें शामिल होंगे इस यह भचलाल शर्मा भी कारिशाला में श्विरकत करेंगे वो तस्वी देरे भी परसंदिया पर आप देखेंगे कि धिरे धिरे सभी के पहुंचने का सिलसिला जारी है